कि असफलता एक चुनौती है तो इसे स्वीकार तो करो, कि असफलता एक चुनौती है तो इसे स्वीकार तो करो, कि क्या कमी रह गई है तुम में देखो और सुधार तो करो, कि कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कि कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Hello students, welcome to CUET Hindi medium channel. मैं रोशन सर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं फिजिक्स के इस दूसरे चैप्टर के वन शॉट में। आज इस वीडियो के माध्यम से हम गौस के प्रमेय अर्थात गौस का नियम और वैद्युत फ्लक्स का पूरा वन शॉट करने वाले हैं। इस पूरे चैप्टर के जितने भी टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स को हम बहुत ही आसान भाषा में समझेंगे। जितने भी डेरिवेशन हैं उनको आसान तरीके से जल्दी जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, साथ ही साथ कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। सो आर रेडी स्टूडेंट्स? क्या आप तैयार हैं? यस और नो कमेंट में लिख के बताइए। वेरी गुड, स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को और इस वन शॉट के जरिए इस पूरे चैप्टर को अच्छे तरीके से रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहला जो चीज आता है आपके सामने वो आता है क्या? वो आता है स्टूडेंट्स की वैद्युत फ्लक्स क्या है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट वैद्युत फ्लक्स को देख के कई बार कंफ्यूज हो जाते होंगे कि ये क्या बला है भाई। तो देखिए स्टूडेंट, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि अगर हम विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र इसके पहले वाले चैप्टर में मैंने पढ़ाया कि एक ऐसा आवेश के चारों तरफ का एक ऐसा क्षेत्र जहां किसी अन्य आवेश को लाने पर वो आवेश आकर्षण या प्रतिकर्षण का अनुभव करता है, वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। तो यहाँ पे ये वैद्युत फ्लक्स क्या है, उस फ्लक्स को समझने के लिए एक डायग्राम बनाना ज़रूरी है। एक वैद्युत क्षेत्र में अगर हम एक काल्पनिक पृष्ठ लें, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये एक पृष्ठ मैंने ले लिया और ये जो काल्पनिक पृष्ठ है ये एक वैद्युत क्षेत्र में है और वैद्युत क्षेत्र में आप सभी जानते हैं वैद्युत बल रेखाएं बहुत ज़्यादा जो है वो गुजरती हैं इस तरीके से, ठीक है। तो एक वैद्युत क्षेत्र ई में हमने एक बंद काल्पनिक पृष्ठ ले लिया और इस काल्पनिक पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल से, यानी एक छोटा सा क्षेत्रफल यहाँ पे मैंने ले लिया, तो इस छोटे से क्षेत्रफल से कितनी बल रेखाओं की संख्या गुजर रही है, इसी संख्या को हम कहते हैं वैद्युत फ्लक्स। यानी वैद्युत फ्लक्स एक ऐसी भौतिक राशि है जो ये बताती है कि किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी काल्पनिक पृष्ठ से कितनी बल रेखाएं गुजर रही हैं। आई बात समझ में? बहुत ही सिंपल भाषा में मैंने इस पूरे डायग्राम के जरिए आपको वैद्युत फ्लक्स को समझा दिया। तो आपको रटने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट, सीधे वैद्युत फ्लक्स हेडिंग डाल के आप लिखेंगे क्या कि किसी वैद्युत क्षेत्र में कोई काल्पनिक पृष्ठ, काल्पनिक पृष्ठ मतलब हम मान लेते हैं, अज्यूम कर लेते हैं कि विद्युत क्षेत्र में कोई काल्पनिक पृष्ठ है और उस काल्पनिक पृष्ठ के छोटे से हिस्से से जितनी बल रेखाएं गुजरेंगी उन्हीं की संख्या को हम क्या कहते हैं, वैद्युत फ्लक्स। तो दो नंबर में क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अच्छा जी, एक और चीज़ समझते हैं यहाँ पे, जो वैद्युत फ्लक्स है ना स्टूडेंट्स, इसको हम फाई ई से प्रदर्शित करते हैं। फाई का सिंबल देख लीजिएगा। और ई मैंने क्यों लगाया? क्योंकि वैद्युत फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में बात हो रही है, क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स भी होता है स्टूडेंट, इसलिए फाई ई लगा दिया। इसका मतलब क्या है? इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, ठीक है। तो विद्युत फ्लक्स को स्टूडेंट हम किस चीज से प्रदर्शित करते हैं? फाई ई से प्रदर्शित करते हैं। और फाई ई बराबर एक फॉर्मूला होता है E dot A. Phi E बराबर क्या होता है स्टूडेंट? ई डॉट ए। इस फॉर्मूला को आप अच्छे से याद रख लीजिएगा, क्योंकि इसी फॉर्मूला से रिलेटेड आपको ढेर सारे क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलेंगे। अच्छा जी, एग्जाम में एक नंबर का एक और क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि वैद्युत फ्लक्स का मात्रक बताओ, तो क्या बताएंगे? इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग आप इसका मात्रक बता दीजिए, जल्दी से बताइए कमेंट में फटाफट। तो वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है स्टूडेंट्स? तो देखिए, आप जानते हैं पिछली क्लास में मैंने बताया था कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होता है वो वोल्ट प्रति मीटर होता है। तो यहाँ पे लिखिए वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट प्रति मीटर और इनटू ये क्षेत्रफल है तो मीटर स्क्वायर इसका मात्रक हो जाएगा। तो मीटर स्क्वायर काटिए जल्दी से, तो मीटर से एक मीटर कट गया तो मात्रक कितना आ गया? तो वैद्युत फ्लक्स का मात्रक आ गया स्टूडेंट्स आपका कितना? वोल्ट मीटर। तो वोल्ट मीटर आप याद रखेंगे, अभी एक क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें आप अच्छे से समझ जाएंगे। तो ये है पूरा वैद्युत फ्लक्स जिसको आप आसानी से समझ सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे बताते चलिएगा। अच्छा जी, ये चीज़ पूरी तरीके से समझने के बाद उसके बाद हम कुछ और कॉन्सेप्ट समझते हैं। जैसे देखिए स्टूडेंट्स, ये पूरा वैद्युत फ्लक्स आपने समझ लिया, इसके कई केसेस हो सकते हैं, कई एक तरीके से ये नोट डाउन कर लीजिएगा, अगर नोट डाउन नहीं किए हैं तो पीछे करके नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। अब हम कुछ केस समझते हैं कि विद्युत फ्लक्स में कौन-कौन से केसेस होते हैं, है ना, कितने टाइप के केसेस होते हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मान लीजिए कि यहाँ पे वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं, ठीक है, इस तरीके से वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं और वैद्युत बल रेखाएं जैसे गुजर रही हैं उसमें एक वैद्युत बल रेखाओं से एक लंबवत पृष्ठ इस तरीके से ले लिया गया है। तो इस लंबवत पृष्ठ से वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं, मतलब मान लीजिए ऐसे ऐसे वैद्युत बल रेखाएं जा रही हैं तो पृष्ठ इस तरीके से है, यानी वैद्युत बल रेखाओं के लंबवत है। तो ऐसी स्थिति में जो फाई ई का मान होगा वो क्या होगा? फाई ई का मान मैक्सिमम होगा। कैसे मैक्सिमम होगा? क्योंकि देखिए वैद्युत बल रेखाओं की दिशा इधर की तरफ है, इस साइड की तरफ, और ये जो आपका पृष्ठ है इस पृष्ठ पर अगर हम देखें तो एकांक क्षेत्रफल किधर होता है, तो किसी भी पृष्ठ पर एकांक क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो उस पृष्ठ से लंबवत होता है, ठीक है। तो इस पे इस पूरे पृष्ठ का क्षेत्रफल सदिश भी किधर होगा, तो इधर की तरफ ही होगा। यानी कि अगर हम ए वेक्टर यहाँ देखें तो ये भी इसकी भी दिशा किधर होगी, इधर की तरफ होगी। तो दोनों के बीच का कोण कितना हो गया, अर्थात ई तथा ए का कोण, ई तथा ए के बीच का कोण कितना हो गया स्टूडेंट, दोनों एक दूसरे के समांतर है तो theta is equals to zero degree. इनके बीच का कोण जीरो डिग्री हो गया। तो फाई ई बराबर अभी अभी मैंने बताया था ई डॉट ए होता है, और डॉट को आप E D A cos theta भी लिख सकते हैं, ई ए कॉस थीटा भी लिख सकते हैं। अब थीटा की जगह पे जैसे ही आप जीरो डिग्री पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ई ए और कॉस जीरो डिग्री, और E A cos zero degree put करेंगे तो ई ए हो जाएगा। तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि ये बताइए विद्युत फ्लक्स का मान मैक्सिमम कब होता है। तो विद्युत फ्लक्स का मान मैक्सिमम कब होता है स्टूडेंट्स, जब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और क्षेत्रफल सदिश दोनों जो है वो एक ही दिशा में हो, तो ऐसी स्थिति में वैद्युत फ्लक्स का मान मैक्सिमम होता है, ठीक है। केस नंबर टू, इसको नोट कर लीजिए या एक बार समझ लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, फिर मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद हम केस नंबर टू समझते हैं, इधर की तरफ चलते हैं, उसके बाद से हम केस नंबर टू समझते हैं। तो इसको मैं मिटा देता हूँ। अब विद्युत फ्लक्स का मान मिनिमम कब होगा, ये चीज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मैक्सिमम तो आपने समझ लिया कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और क्षेत्रफल सदिश अगर एक ही दिशा में हो तो ऐसी स्थिति में विद्युत फ्लक्स का मान मैक्सिमम होता है। मिनिमम कब होता है, तो मान लेते हैं स्टूडेंट्स कि यहाँ से बहुत सारी वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं, ठीक है, और इन वैद्युत बल रेखाओं के ही समांतर कोई पृष्ठ आपने ऐसे ले लिया, ये पृष्ठ आपने यहाँ पे ले लिया, तो क्या इस पृष्ठ से कोई वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं, जरा देख के बताइए तो, क्या इस वाले पृष्ठ से कोई वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं? जब गुजर नहीं रही हैं तो वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, फाई ई का मान कितना होगा, एकदम मिनिमम होगा, और मिनिमम मतलब कितना होगा, फाई ई का मान होगा जीरो। क्योंकि भैया वैद्युत फ्लक्स जो होता है वो क्या होता है, वैद्युत बल रेखाएं एकांक क्षेत्रफल से कितना गुजर रही हैं, यहां पे तो बिल्कुल नहीं गुजर रही है, तो इस स्थिति में वैद्युत फ्लक्स क्या होगा, शून्य होगा। अर्थात जब किसी काल्पनिक पृष्ठ को वैद्युत क्षेत्र की समांतर दिशा में रखते हैं तो ऐसी स्थिति में फाई ई का मान मिनिमम होता है, अर्थात जीरो होता है, ठीक है। यह है केस नंबर टू।
केस नंबर टू, समझ रहे हैं बात? वेरी गुड। अब केस नंबर थ्री भी है एक, जिसको मैं नीचे की तरफ लिख के समझा देता हूं, फिर मिटा दूंगा, ठीक है, क्योंकि हमें गॉस का नियम भी पढ़ना है। तो केस नंबर थ्री क्या हो सकता है? केस नंबर थ्री ये हो सकता है स्टूडेंट्स कि मान लीजिए यहाँ से बहुत सारी वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं और अब की बार हम इस काल्पनिक पृष्ठ को क्या करते हैं कि इस वैद्युत क्षेत्र की दिशा से थीटा कोण पर रखते हैं। किस पर? थीटा कोण पर रखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका वैद्युत क्षेत्र ई, और इस काल्पनिक पृष्ठ से यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे स्टूडेंट्स की जीरो कैसे हुआ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका वैद्युत क्षेत्र की दिशा तो इधर की साइड है और किसी भी पृष्ठ पर, किसी भी काल्पनिक पृष्ठ पर जो क्षेत्रफल सदिश होता है उस पृष्ठ का लंबवत होता है। मान लीजिए ये कोई काल्पनिक पृष्ठ है तो इसका क्षेत्रफल सदिश कैसा होगा? ऐसा होगा, एकदम लंबवत। तो अगर इसका हम क्षेत्रफल सदिश देखते तो वो कैसा हो जाता स्टूडेंट्स, एक बार ऐसे देख लीजिए, इसका क्षेत्रफल सदिश इधर हो जाता ऐसे, यानी कि एक मिनट किधर गया, ये रहा। इसका क्षेत्रफल सदिश कैसे हो जाता है यहाँ पे, वो हो जाता ऊपर की तरफ ए वेक्टर और इधर की तरफ ई है, तो इनके बीच का कोण 90 डिग्री हो गया। अब 90 डिग्री हो गया तो फाई बराबर ई ए कॉस थीटा में कॉस थीटा की जगह पे 90 डिग्री रखेंगे तो फाई का मान जीरो हो जाएगा। इसी तरीके से स्टूडेंट यहाँ पे अगर हम फाई ई का मान निकालें, यानी वैद्युत फ्लक्स का मान निकालें, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ई ए कॉस थीटा, क्योंकि इनके बीच का कोण ई और ए के बीच का कोण कितना है, थीटा है। यहाँ पे अगर हम क्षेत्रफल सदिश निकालें स्टूडेंट्स तो इसके जस्ट जो है वो क्या हो जाएगा, इसके जस्ट लंबवत हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया ए और ई और ए के बीच का कोण यहाँ पे थीटा है, तो इसलिए हम यहाँ पे वैद्युत फ्लक्स का मान ई ए कॉस थीटा निकाल लेंगे। तो ये तीन स्थितियां हैं जो कि विद्युत फ्लक्स में हैं, आप इसको याद रख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये तीनों स्थितियों को आपने समझ लिया। अब मैं इसको मिटा देता हूं और फाइनल अब हम चलते हैं गॉस थ्योरम पे, गॉस के नियम को अच्छे से समझते हैं, ठीक है। किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता दीजिएगा, फटाफट से हम लोग डाउट को भी आउट कर लेंगे। और लाइव क्लास जब हम स्टार्ट करेंगे तो उसमें जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको चीज़ें समझाई जाएंगी, एकदम स्टेप बाय स्टेप आपके डाउट को क्लियर करते हुए, ठीक है स्टूडेंट्स, वेरी गुड। तो हमने फाइनली वैद्युत फ्लक्स में यही मतलब समझा है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूं कि अगर कोई काल्पनिक पृष्ठ है तो इस काल्पनिक पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल से जितनी बल रेखाएं गुजरेंगी उसी की संख्या वैद्युत फ्लक्स कहलाती है, ठीक है। और वैद्युत फ्लक्स का फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, फाई ई बराबर ई ए कॉस थीटा होता है यदि क्षेत्रफल सदिश और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बीच का कोण थीटा हो तो। ठीक है, वेरी गुड। अब हम चलते हैं गॉस थ्योरम पे। क्या है गॉस का प्रमेय, एक बार अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करिए। देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है गॉस का प्रमेय। कहाँ गया भाई पेन, आजा पेन, हद हो गई। हाँ, तो अब हम गॉस का प्रमेय पढ़ते हैं अच्छे तरीके से। तो गॉस का प्रमेय क्या कहता है स्टूडेंट्स, आइए एक बार अच्छे तरीके से देख लेते हैं। गॉस का प्रमेय ये कहता है कि अगर कोई काल्पनिक पृष्ठ है, ठीक है, किसी काल्पनिक पृष्ठ से परिबद्ध कुल आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो होता है वैद्युत फ्लक्स। यानी कि गॉस ने ये कहा कि किसी काल्पनिक पृष्ठ से परिबद्ध कुल आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो होता है क्या, वैद्युत फ्लक्स। तो किसी काल्पनिक पृष्ठ से रिलेटेड ये जो वैद्युत फ्लक्स फाई ई है वो उस पृष्ठ से परिबद्ध कुल आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो गुना होता है। इसको आप या करके ऐसे भी लिख सकते हैं कि फाई ई बराबर फाई ई बराबर वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो और गुणे सिग्मा क्यू। इसको आप एक चित्र से समझिए। अगर मान लीजिए ये एक काल्पनिक पृष्ठ है, इसमें बहुत सारे आवेश हैं, Q1, ये है Q2, ये है Q3, ये है Q4। तो गॉस ने ये कहा कि इस पूरे पृष्ठ से गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स फाई ई होगा, इन सभी आवेश जो बंद पृष्ठ के अंदर हैं इनके जोड़ का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो गुना होगा। ये है गॉस का प्रमेय, जिसको आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, जिसको आप अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। फॉर्मूला यही है, आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और कैसे लिखेंगे एग्जाम में आएगा तो गॉस का थ्योरम, गॉस का थ्योरम आप ऐसे लिखेंगे कि किसी, किसी वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी काल्पनिक पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स उस, उस काल्पनिक पृष्ठ के अंदर परिबद्ध आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो गुना होता है। उम्मीद है स्टूडेंट्स कि आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आई होगी। अगर समझ आ गई तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट चलते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से और भी क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। कुछ क्वेश्चंस मैं आपके स्क्रीन पे लेके आया हूँ, इस क्वेश्चन का आंसर आप देने का प्रयत्न करिए। ये पहले अभी सेशन में अभी मैंने पढ़ा रखा है तो इसलिए ध्यान से इसका आंसर दीजिएगा। वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? चार ऑप्शन है, वेबर, वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट मीटर और कुलाम प्रति न्यूटन प्रति कुलाम। जल्दी से आंसर दीजिए इसका फटाफट। सभी को आंसर देना है इसका कि वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है कि सभी का आंसर आ चुका होगा। देखिए वैद्युत फ्लक्स जैसा कि मैंने आपको बताया, कि वैद्युत फ्लक्स को हम फाई ई से प्रदर्शित करते हैं और फाई ई बराबर होता है स्टूडेंट्स क्या, E into A, E dot A, और इसको अगर डॉट को खोलेंगे तो E D A cos theta हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें अगर ई देखेंगे तो ई का मात्रक क्या होता है, वोल्ट प्रति मीटर, और क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है, मीटर स्क्वायर। काटेंगे एक मीटर से एक मीटर तो फाई ई का मात्रक क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, फाई ई का मात्रक आ जाएगा आपका वोल्ट मीटर, ठीक है, वोल्ट मीटर। तो option number C is the right answer, maximum बच्चों का बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। तो इसी तरीके के क्वेश्चन देखिए आपके एग्जाम में 2019 में, 2020 में, 2022 में पूछे जा चुके हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप अच्छे तरीके से ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, कमाल का क्वेश्चन है गॉस थ्योरम से। तो इस क्वेश्चन को भी अच्छे तरीके से देखिए, समझिए, तब आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि एक बंद पृष्ठ के भीतर एन वैद्युत द्विध्रुव स्थित हैं। बहुत सारे मतलब वैद्युत द्विध्रुव एक बंद पृष्ठ के अंदर स्थित हैं। बंद पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा? फ्लक्स से ये रिलेटेड क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जल्दी जल्दी सभी का आंसर देना है, फटाफट फटाफट आंसर दीजिए इसका। बहुत बढ़िया। तो देखिए स्टूडेंट, एक बंद पृष्ठ बना लीजिए और एक बंद पृष्ठ बनाने के बाद उसमें का कुल आवेश आप पहले कैलकुलेट कर दीजिए। तो यहाँ पे आपके सामने मैं बना रहा हूँ एक बंद पृष्ठ, और इस बंद पृष्ठ के अंदर एन वैद्युत द्विध्रुव हैं। तो मान लीजिए ये है प्लस क्यू, ये है माइनस क्यू। इसी तरीके से बहुत सारे वैद्युत द्विध्रुव यहाँ पे हैं। यहाँ पे भी है प्लस क्यू और माइनस क्यू। आप जानते हैं कि वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है, प्लस और माइनस आवेशों का, आवेशों को अगर कुछ दूरी पर रख देते हैं तो वैद्युत द्विध्रुव हो जाता है। तो इसी तरीके से इसमें कितने हैं, एन वैद्युत द्विध्रुव हैं। तो इसमें परिणामी आवेश निकालेंगे, इसमें परिणामी आवेश, इस बंद पृष्ठ में परिणामी आवेश निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा प्लस क्यू, फिर प्लस माइनस क्यू, फिर प्लस क्यू, फिर प्लस माइनस क्यू। इसी तरीके से एन बार करेंगे तो सब कट के क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, जीरो हो जाएगा, क्योंकि plus minus plus minus plus minus cut के जीरो। तो परिणामी आवेश जो है वो क्यू का मान जब जीरो हो गया तो फ्लक्स का मान कितना हो जाएगा, फ्लक्स फाई ई बराबर होता है कितना, सिग्मा क्यू और बटे में एप्सिलॉन जीरो, यानी कि सभी प्लस माइनस को रखेंगे तो क्यू का मान जीरो और बटे में एप्सिलॉन जीरो, जीरो में किसी चीज का भाग देने पर उसका मान शून्य आता है। तो option number D is the right answer. उम्मीद है कि सभी बच्चों को करेक्ट जवाब मिल चुका होगा।
सभी को समझ आया? एक बार यस लिख के बता दीजिए फटाफट। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अगर आप इसको ध्यान से समझेंगे तो इस क्वेश्चन में बड़ा मजा आएगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब आइए एक एक करके और चीजें डिस्कस करते हैं, जो कि है सतत आवेश वितरण। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। अगर आपका तैयार हो गया तो एक समान आवेशित किसी चादर पे जितने भी आवेश वितरित हैं उसके कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता आप निकाल सकते हैं, या अनंत लंबाई के एक धारावाही चालक में आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल सकते हैं। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो बेसिकली सतत आवेश वितरण तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला प्रकार है आपका रैखिक आवेश वितरण। रैखिक आवेश वितरण, रैखिक आवेश वितरण, ठीक है। दूसरे नंबर पे जो आता है वो आता है आपका क्षेत्रीय आवेश वितरण। क्या आता है स्टूडेंट्स? क्षेत्रीय आवेश वितरण। और तीसरे नंबर पे आप जल्दी से बता दीजिए, क्षेत्रीय आवेश वितरण। और तीनों को किसी ना किसी सिंबल से डिनोट किया जाता है, जिनको जिनको पता है वो सिंबल बताते जाइए। और तीसरा होता है स्टूडेंट आपका आयतन आवेश वितरण, आयतन आवेश वितरण, ठीक है, आयतन आवेश वितरण। अच्छा जी, अब ध्यान से सभी बच्चे देखेंगे, जो रैखिक आवेश वितरण होता है स्टूडेंट उसको हम लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं और लैम्डा को हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं। लैम्डा का सिंबल कुछ ऐसा होता है। एक मिनट, सिंगल हैंड में ही लिखता हूं मैं। लैम्डा का चिन्ह कैसा होता है स्टूडेंट? ऐसा होता है, ऐसा, ठीक है। तो ये है रैखिक आवेश वितरण। क्षेत्रीय आवेश वितरण को हम सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं जिसका सिंबल ऐसा होता है, और आयतन आवेश वितरण को हम रो से प्रदर्शित करते हैं जिसका सिंबल ऐसा होता है, ठीक है। रैखिक आवेश वितरण क्या है? अगर किसी रेखा पर बहुत सारे आवेश एक समान रूप से वितरित हैं तो उसी को हम कहते हैं रैखिक आवेश वितरण। अगर किसी क्षेत्रफल पर बहुत सारे आवेश एक तरीके से वितरित हैं समान रूप से तो क्षेत्रीय आवेश वितरण कहते हैं इसको, इसको सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं। और अगर किसी आयताकार पृष्ठ पर या आयतन पर एक समान रूप से बहुत सारे आवेश वितरित हैं तो उसको हम आयतन आवेश वितरण कहते हैं। और उसको हम किस चीज़ से डिनोट करते हैं स्टूडेंट्स? उसको हम डिनोट करते हैं किससे? तो रो से डिनोट करते हैं। अब तीनों का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों का फॉर्मूला आप अच्छे तरीके से याद रख लीजिएगा। ये जो सबसे पहला है वो है स्टूडेंट्स क्या? वो है आपका रैखिक आवेश वितरण, जिसको हम लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। और लैम्डा बराबर क्या हो जाता है? लैम्डा बराबर होता है, एक मिनट, ठीक है, हाँ, लैम्डा बराबर क्या होता है स्टूडेंट्स? तो लैम्डा बराबर आपका हो जाता है, लैम्डा बराबर क्यू बटा एल। इसका एक और परिभाषा आप लिख सकते हैं स्टूडेंट रैखिक आवेश वितरण का, कि एकांक लंबाई में उपस्थित आवेश के अनुपात को हम रैखिक आवेश वितरण कहते हैं। यानी एकांक लंबाई के तार में जितने आवेश उपस्थित होते हैं उसी की मात्रा रैखिक आवेश वितरण कहलाती है। अच्छा, क्षेत्रीय आवेश वितरण को हम स्टूडेंट सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं और सिग्मा बराबर होता है स्टूडेंट्स क्या, क्यू बटा ए, यानी एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश की मात्रा क्षेत्रीय आवेश वितरण कहलाती है। अच्छा जी, और आयतन आवेश वितरण को हम रो से प्रदर्शित करते हैं तो वो होता है एकांक आयतन पर उपस्थित आवेश की मात्रा हमारी क्या कहलाती है, वो कहलाती है आयतन आवेश वितरण। तो इन तीनों फॉर्मूला का उपयोग हम गौस के प्रमेय का अनुप्रयोग जब पढ़ेंगे उन अनुप्रयोग में डेरिवेशन सॉल्व करते समय प्रयोग किया जाएगा। साथ ही साथ कई न्यूमेरिकल सॉल्व करने में भी ये फॉर्मूला आपके प्रयोग किए जाते हैं। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स की सतत आवेश वितरण आपको समझ आया होगा। किसको किसको समझ आया जल्दी से कमेंट में बताइए फटाफट। समझ आ रहा है स्टूडेंट्स, फटाफट लिख के बताइए। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो चलिए अब हम चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेरिवेशन करने जो कि गौस के प्रमेय से रिलेटेड है। और अगर आपने गौस के प्रमेय को अच्छे से पढ़ा है तो ऐसे स्थिति में इन डेरिवेशन को आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं गौस के प्रमेय का अनुप्रयोग। ठीक है, ये लीजिए। इसके पहले हम गौस के प्रमेय का अनुप्रयोग पढ़ें, आपको कुछ चीजें मैं बता देना चाहता हूं कि गौस के प्रमेय के अनुप्रयोग बहुत सारे हैं। सबसे पहला, दो समान आवेशित समांतर प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। जैसे अगर मान लीजिए ये दो समांतर, दो समान आवेशित समांतर प्लेट हैं, इस पर भी, भी प्लस क्यू आवेश है और इस पर भी प्लस क्यू आवेश है, ठीक है, और इन दोनों आवेशित प्लेटों के बीच एक पॉइंट है, इसी पॉइंट पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, तो उसका फॉर्मूला सिग्मा बटा एप्सिलॉन जीरो होता है। ये भी डिराइव करने के लिए आता है, लेकिन अभी इस वक्त ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इस वक्त आपके सिलेबस के अंतर्गत जो सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है वो ये दूसरा पूछा जा रहा है और ये तीसरा पूछा जा रहा है। ठीक है, तो दूसरा क्या है, लेमडा रेखीय आवेश घनत्व के अनंत लंबाई के तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होता है, तो वो होता है E बराबर one upon four pi epsilon zero two upon R, और इसको सदिश रूप में लिखेंगे तो आर कैप। ठीक है, तो इसको हम डिराइव भी करेंगे कि कैसे यह डेरिवेशन इसका होगा। ठीक है, और जो अभी मैंने बताया रैखिक आवेश वितरण का फॉर्मूला वो आपको यहाँ पे मिल गया, लेमडा बराबर क्यू बटा एल। ठीक है, और दूसरा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो एक ये है और एक ये वाला है। ठीक है स्टूडेंट्स, वेरी गुड। तो अब देखिए, अनंत विस्तार के समरूप आवेशित अचालक प्लेट के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो वो होता है ई बराबर सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, इसको भी हमें सॉल्व करना है। और लास्ट अनुप्रयोग गॉस थ्योरम का है कि अनंत विस्तार की समतल आवेशित चालक प्लेट के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, जो कि होता है ई बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन जीरो, ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी सिलेबस में आपके हटा दिया गया है इसको। तो ये दोनों जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको आपको पढ़ना है, इनका डेरिवेशन आपके एग्जाम में आएगा। ठीक है, तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को, और पहला हम डेरिवेशन करते हैं। तो पहला डेरिवेशन करने से पहले अब दो तरीके से डेरिवेशन बच्चे याद करते हैं, एक तो रट जाते हैं और एक समझ जाते हैं, और कई बार भाषा भी रट जाते हैं स्टूडेंट्स, रटने वाले होते हैं तो। लेकिन अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो भूलते बहुत तेज हैं तो आपको रटने पर विश्वास नहीं करना चाहिए, आपको चित्र को अच्छे से समझना चाहिए, क्योंकि चित्र समझ गया स्टूडेंट्स अगर आपने तो फिर बवाल है और आंसर आप बहुत अच्छे तरीके से लिख पाएंगे, कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएगा। बेसिकली कहने का मतलब ये है। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि ये जो है वो एक समान, यहाँ पे मैं पेन वाले हिस्से को ला देता हूँ, ठीक है। ये जो है स्टूडेंट्स ये क्या है, गॉस के थ्योरम का अनुप्रयोग है, एक लंबे आवेशित तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो मान लेते हैं ये एक लंबा आवेशित तार है जिस पर जो है वो प्लस क्यू आवेश इस तरीके से वितरित है, ठीक है। और इस तार के कारण, इस तार के कारण हम एक बंद बेलनाकार पृष्ठ कल्पना कर लेते हैं, ताकि हम इसमें से होकर जो गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स है उसके जरिए इस तार के कारण कुछ दूरी पर स्थित वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल पाएं, ठीक है, तार के निकट निकाल पाएं। तो इसके लिए हम करते क्या हैं स्टूडेंट्स की सबसे पहले हम ये देखते हैं कि एक काल्पनिक जो बेलन आपने लिया है, क्योंकि गॉस ने ये कहा था कि एक बंद पृष्ठ होना चाहिए, जो वैद्युत फ्लक्स होगा वो उस बंद पृष्ठ में आवेश के एक बटा एप्सिलॉन जीरो के बराबर होगा, ठीक है। तो इसीलिए हमने एक बंद पृष्ठ कल्पना किया है जो कि एक बेलनाकार बंद पृष्ठ है, क्योंकि एक तार के चारों ओर अगर आपको किसी बंद पृष्ठ को एक तरीके से कल्पना करना होगा तो गोलाकार तो होगा नहीं, इसलिए एक बेलनाकार पृष्ठ हम जो है वो कल्पना कर लेते हैं। तो इसलिए आप समझे होंगे कि क्यों बेलनाकार पृष्ठ हमने यहाँ पे कल्पना किया है, ठीक है। अब हम एक एक करके सभी चीज़ को अच्छे से समझते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स करना क्या है, भाषा आपको रटना नहीं है, आपको समझ लेना है। सबसे पहले इस बेलन में दो चीज़ें होती हैं, एक तो समतल सतह जो कि ऊपर और नीचे दो होता है, इस तरीके से ये जो गोलाकार ऐसे होता है, जो एक ऐसा बेलन है तो एक ऊपर वाला सिरा एक नीचे वाला सिरा, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे मैं ये बॉटल से समझा देता हूँ, ये एक बेलनाकार बॉटल है, तो इस बॉटल का नीचे वाला हिस्सा है और ये बॉटल का ऊपर वाला हिस्सा है, तो ये समतल है क्योंकि हमने इस पर रख दिया या हाथ पे तो ये रुक गया। और ये वक्रीय भाग है, ये जो ऊपर वाला कर्व आप देख पा रहे होंगे, वक्र देख पा रहे होंगे, ये वक्रीय भाग है। ठीक इसी तरीके से स्टूडेंट अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये जो काल्पनिक बेलन हमने बनाया है इसका ये दोनों समतल भाग है, नीचे और ऊपर वाला, और ये जो है इसका वक्रीय भाग है। ये क्या है, इसका वक्रीय भाग है। तो हमें जो है अगर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये देखना पड़ेगा कि इस आवेश के कारण हमें जो है वो इस पूरे बेलनाकार पृष्ठ से गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स की गणना करनी है। तो इसके लिए हमने क्या कर लिया कि इस समतल सतह पर एक छोटा सा क्षेत्रफल हमने यहाँ पे ले लिया। लेजर पॉइंट से दिखा देता हूँ, ये लीजिए, एक छोटा सा क्षेत्रफल स्टूडेंट हमने यहाँ पे ले लिया है और इस क्षेत्रफल पर इस प्लस क्यू आवेश के कारण जो वैद्युत क्षेत्र की दिशा होगी वो इधर की तरफ होगी, क्योंकि आपको मैंने बताया था कि प्लस क्यू आवेश से वैद्युत बल रेखाएं बाहर की तरफ निकलती हैं। तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो बाहर की तरफ इसकी दिशा होगी। अच्छा ठीक है, और इस एकांक क्षेत्रफल पर जो क्षेत्रफल सदिश होगा वो उस सतह के लंबवत होता है। तो अगर मैंने कहा कि ये एक बेलनाकार सतह है तो इसके लंबवत क्या होगा, इस सतह के लंबवत क्या होगा, ऐसे होगा। तो इसी तरीके से इस बेलनाकार सतह के लंबवत ये ऊपर की तरफ क्षेत्रफल सदिश है। ठीक है, ठीक है भाई। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि इन दोनों में यानी ई और ए के बीच का कोण क्या है, थीटा बराबर 90 डिग्री है। कहाँ पे, तो इसके सतह वाले हिस्से पे, ऊपर वाले और नीचे वाले दोनों हिस्से पे ये ई और ए के बीच का कोण क्या है, 90 डिग्री है। और आप सभी जानते हैं स्टूडेंट्स कि ऊपर और नीचे वाले हिस्से से जो फ्लक्स गुजरेगा वो कितना होगा, वो कितना होगा, ऊपर और नीचे वाले हिस्से से जो फ्लक्स गुजरेगा वो थीटा बराबर 90 डिग्री होने के कारण जीरो हो जाएगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं फ्लक्स फाई बराबर ई ए कॉस थीटा होता है, ई ए कॉस थीटा होता है ना। तो अगर कॉस थीटा की जगह पे हम अगर 90 डिग्री रखते हैं तो चाहे इधर कुछ भी हो उसका मान जीरो ही हो जाएगा। ठीक है, तो ऊपर वाले पृष्ठ से और नीचे वाले पृष्ठ से कितना फ्लक्स गुजरेगा, तो जीरो। तो ऊपर और नीचे वाले का बवाल खत्म हो गया। अब हमें बचा क्या है हमारे पास, हमारे पास स्टूडेंट्स अभी बचा है क्या, यस, हमारे पास बचा है इस वक्रीय मतलब एरिया से, इस वक्रीय सतह से कितना फ्लक्स गुजरेगा। तो इस वक्रीय सतह से फ्लक्स निकालने के लिए हम करते क्या हैं, इस वक्रीय भाग पर एक छोटा सा क्षेत्रफल हमने यहाँ पे ले लिया है जिसको हमने डीए से प्रदर्शित कर दिया। अब इस छोटे से क्षेत्रफल पे आप देखेंगे तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा इस प्लस क्यू आवेश के तार के कारण बाहर की तरफ होगी, क्योंकि प्लस क्यू आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता किधर होती है, बाहर की तरफ वैद्युत बल रेखाएं निकलती हैं, ठीक है। और अगर आप इस पर क्षेत्रफल सदिश देखेंगे तो एक बार यहां से देखिएगा, ये एक बेलनाकार सतह है, तो इस पे हमने यहाँ पे एक क्षेत्रफल, छोटा सा क्षेत्रफल लिया है। तो ऐसी स्थिति में इसके लंबवत जो है वो क्षेत्रफल सदिश होता है। तो यहाँ पे क्षेत्रफल सदिश की भी दिशा किधर होगी, बाहर की तरफ होगी। तो जब बाहर की तरफ हमने कर दिया स्टूडेंट्स, तो इन दोनों के बीच का कोण कितना हो गया, तो इन दोनों के बीच का कोण आप सभी जानते हैं कि theta is equals to zero degree हो गया, ठीक है। तो देखिए इधर की तरफ और एक इधर की तरफ, दोनों तरफ तो हो सकता है, तो दोनों तरफ हो सकता है। तो हम क्या लिख सकते हैं कि हमारा जो फाई ई आएगा, यानी इस पूरे, इस पूरे वक्रीय, यहाँ पे फाई ई ना लिख के हम फाई वक्रीय लिख देते हैं जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। तो फाई वक्रीय यानी पूरे वक्रीय सतह से गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स होगा वो कितना होगा, तो वो होगा integration, integration E vector dot D A vector, ठीक है, और प्लस ये तो इधर की तरफ से निकल गया, तो आराम से आप इसको लिख सकते हैं, एक minute, hmm, E vector dot D A vector. तो अगर आप यहां पे देखेंगे स्टूडेंट्स तो बराबर में करके लिखिए इसका फाई ई वक्रीय, वक्रीय बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ई वेक्टर और इनटू ये डीए का अगर आप जो है समाकलन करेंगे तो पूरे इस वक्रीय पृष्ठ का क्षेत्रफल आ जाएगा। और वक्रीय पृष्ठ का क्षेत्रफल यानी बेलन का क्षेत्रफल कितना होता है स्टूडेंट्स, तो टू पाई आर एल होता है। तो टू पाई आर और एल, एच होता है तो एच की जगह पे एल दिया गया है तो एल, एल हमने रख दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये मिल गया, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर एक। अच्छा जी, गॉस के नियम से आप क्या जानते हैं, गॉस के नियम से, गॉस के नियम से आप क्या जानते हैं स्टूडेंट्स, फाई ई बराबर आप जानते हैं क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। फाई ई बराबर क्या जानते हैं स्टूडेंट्स, क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। इसको मान लीजिए समीकरण नंबर दो। अब समीकरण नंबर एक और दो से, एक तथा दो से, समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो से अगर तुलना करेंगे तो फाई ई और फाई ई हट जाएगा, तो E into two pi R L और बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। ठीक है, यहाँ पे वेक्टर ना लिख के ऐसे ही भी लिख सकते हैं आप ई। वेक्टर तो बताता है कि ये एक सदिश राशि है और क्या। तो यहाँ पे आप अब लिख सकते हैं क्या स्टूडेंट्स, यहाँ पे लिख सकते हैं E into two pi R L और बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। तो हमने अभी क्या लिखा था, E into two pi R L बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। अच्छा स्टूडेंट्स, ये जो आप निकाल रहे हैं ये क्या निकाल रहे हैं, तो तार के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे हैं गॉस के थ्योरम के अनुप्रयोग में। तो तार की बात हो रही है, इसका मतलब लंबा, और लंबाई की बात होगी तो रैखिक आवेश घनत्व होगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि चूंकि चूंकि हम जानते हैं, क्या लिखेंगे यहाँ पे स्टूडेंट्स, कि चूंकि हम जानते हैं कि, क्या जानते हैं स्टूडेंट्स आप, आप जानते हैं कि लेमडा बराबर होता है क्या, क्यू बटा एल। तो क्यू बराबर क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, लेमडा इंटू एल आ जाएगा। क्यू बराबर क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, लेमडा इंटू एल आ जाएगा। अब इसी क्यू का मान उठा के समीकरण नंबर तीन मान लीजिए, यहाँ पे समीकरण नंबर तीन, इस मान को उठा के क्यू बराबर लेमडा इंटू एल समीकरण नंबर तीन में रखने पर, तो यहाँ पे लिखेंगे समीकरण नंबर तीन में क्यू का मान रखने पर, क्यू का मान रखने पर, रखिए जरा क्यू का मान, क्यू का मान उठा के रखिए तो होगा क्या, E into two pi R L बराबर क्यू की जगह पे आप रखेंगे यहाँ पे लेमडा इंटू एल और बटे में एप्सिलॉन जीरो। ठीक है, तो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे स्टूडेंट्स तो एक एल से ये एक एल कट गया और हमें ई का मान, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान निकालनी है, तो ये हो जाएगा ई बराबर, ई बराबर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, ई बराबर आपका हो जाएगा लेमडा बटे में टू पाई आर और इंटू एप्सिलॉन जीरो। इसको आप कुछ और भी लिख सकते हैं, अच्छे से अगर याद करना चाहते हैं तो इसको आप कुछ और भी लिख सकते हैं और आप लिख सकते हैं ई बराबर one upon four pi epsilon zero two lambda upon R. देखिए इस टू से टू को काट देंगे तो फिर वही बात आ जाएगी, तो इसलिए हम ऐसा लिखते हैं ताकि हमें याद हो पाए अच्छे तरीके से। ठीक है, तो ये डेरिवेशन आपको समझ आया।
एक बार फिर से मैं रिपीट कर दूं क्या, हमने जो है वो एक लंबे आवेशित तार के निकट हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है गॉस के थ्योरम का अनुप्रयोग करते हुए। तो हम क्या करते हैं, इस लंबे तार के चारों तरफ जो है वो एक बेलनाकार पृष्ठ कल्पना कर लेते हैं और उस बेलनाकार पृष्ठ में आप जानते हैं कि दो समतल सतह होता है और एक वक्रीय सतह होता है। तो इस समतल सतह पर इस प्लस क्यू आवेश के तार के कारण कितना जो है वो फ्लक्स गुजर रहा है, तो दोनों समतल सतह पर जीरो फ्लक्स गुजरेगा, क्योंकि समतल सतह पर क्षेत्रफल सदिश और वैद्युत क्षेत्र एक दूसरे के लंबवत है, इसलिए फ्लक्स जीरो गुजरेगा। तो समतल सतह, सतह का जो बवाल खत्म हो गया। अब वक्रीय सतह से कितना जो है वो वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं, तो इसको ज्ञात करने के लिए हमने यहाँ पे एक छोटा सा क्षेत्रफल सदिश डीए वेक्टर लिया है और इस छोटे से सदिश से गुजरने वाला जो है वो हम पहले वैद्युत फ्लक्स ज्ञात कर लेते हैं, उसके बाद से इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो पूरा जो है वो वक्रीय सतह से जो है वो निकलने वाला वैद्युत फ्लक्स निकल जाएगा। तो फाई हमने निकाल लिया, यानी पूरे इस वक्रीय सतह से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, तो E इंटू डी ए यानी इसका जोड़ कर देंगे, यानी पूरा जो इंटीग्रेशन कर देंगे तो इस पूरे वक्रीय भाग का एक तरीके से वैद्युत फ्लक्स निकल के आ जाएगा। तो E और इंटू डी ए, डी ए क्या है, एक छोटा सा जो है वो क्षेत्रफल, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो पूरा वक्र का क्षेत्रफल आ जाएगा और पूरा वक्र एक बेलन है तो बेलन का क्षेत्रफल टू पाई आर एल हमने लिख दिया। इसको समीकरण नंबर एक मान लिया। गॉस के नियम से आप जानते हैं कि फाई ई बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो होता है, समीकरण नंबर दो मान लिया। दोनों को तुलना कर दिया तो E into two pi R L बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो आ गया। और उसके बाद से हमने क्या किया, इसको समीकरण नंबर तीन मान लिया। और आप जानते हैं कि रैखिक आवेश घनत्व लेमडा बराबर क्यू बटा एल होता है, तो क्यू बराबर लेमडा इंटू एल हो गया। अब इसे क्यू का मान उठा के समीकरण नंबर तीन में रख दिया। समीकरण नंबर तीन में रखने के बाद एल से एल कट गया और ये फॉर्मूला हमें प्राप्त हुआ। और याद करने के लिए इस फॉर्मूले को हम व्यवस्थित रूप में ई बराबर one upon four pi epsilon zero two lambda upon R लिखते हैं। समझ आया स्टूडेंट्स? बहुत ही कमाल का डेरिवेशन है, बहुत ही अच्छे तरीके से आप अगर दिमाग लगा के समझेंगे, यहाँ पे उपस्थित रहेंगे तो समझ आ जाएगा, लेकिन अगर दूसरी दुनिया में होंगे तो पक्का समझ नहीं आएगा। दूसरी दुनिया मतलब क्या कि पढ़ते समय दिमाग कई जगह भग मतलब भगता है, दिमाग बड़ा चंचल है स्टूडेंट्स। तो अगर आप पढ़ते समय, आपने कई बार ये देखा होगा कि पढ़ रहे हैं आप जो है वो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और वो दूसरी तीव्रता में घुसा हुआ है, तो इसलिए दिमाग को संतुलित रखना, दिमाग को फोकसित रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा चंचल है, कभी इधर भाग जाएगा, कभी उधर भाग जाएगा, कभी जो है वो फील्ड में चला जाएगा, कभी स्कूल में चला जाएगा, कभी ट्यूशन में चला जाएगा। तो इसलिए जहाँ पे आप हैं वहाँ पे अपने दिमाग को रखना ज़रूरी है। इसके लिए क्या करिए कि हमेशा हर पाँच मिनट पे अपने आप को उस पॉइंट से रिलेट करने की कोशिश करिए।
गॉस के नियम का अनुप्रयोग अब दूसरा पढ़ते हैं क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। और दूसरा आपका अनुप्रयोग क्या है? दूसरा अनुप्रयोग है अनंत विस्तार के समतल आवेशित प्लेट के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये भी बहुत आसान है स्टूडेंट, इसको भी मैं समझा दूंगा बहुत ही अच्छे तरीके से। एक बार आप जल्दी से इस डायग्राम को देख के समझने की कोशिश करिए कि क्या आपको समझ आ रहा है ये बात। अब देखिए स्टूडेंट्स, कुछ है नहीं, एक चादर है, एक समतल विस्तार की समतल आवेशित प्लेट है या चादर आप मान सकते हैं, कभी-कभी चादर भी क्वेश्चन में लिख के दे देता है। और इस समतल आवेशित प्लेट पर प्लस क्यू आवेश एक समान रूप से वितरित है, ठीक है। आपको करना क्या है कि इस प्लेट के निकट किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपको ज्ञात करनी है, ठीक है। तो मान लेते हैं इस प्लेट के निकट इधर की तरफ ओ है और इधर की तरफ ओ डैश है, ठीक है। हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। अब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा भाई, हमें जिस तरीके से वहां पे एक बेलनाकार पृष्ठ हमने लिया है, इसी तरीके से इस बिंदु के चारों ओर हम एक बेलनाकार पृष्ठ कंसीडर कर लेंगे। तो ये आपको जो ये काल्पनिक एक बेलन दिख रहा है, ये इस बिंदु आवेश के चारों तरफ हमने एक मान लिया है कि ये एक काल्पनिक बेलन है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है स्टूडेंट्स, आप जरा सोचिए कि इस काल्पनिक पृष्ठ होने के कारण इस पर से जो है वो वैद्युत फ्लक्स गुजरेगा। तो इस प्लस क्यू आवेश के कारण इस बिंदु पर यानी बिंदु ओ पर वैद्युत फ्लक्स किधर की तरफ होगा, तो देखिए इस इस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा इधर की तरफ होगी। क्यों इधर की तरफ होगी? क्योंकि प्लस क्यू आवेश का ये प्लेट है और प्लस क्यू आवेश से वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र बाहर की तरफ होता है, ठीक है। और अगर इस छोटे से समतलीय भाग में अगर हम क्षेत्रफल सदिश देखें तो किधर होगा, तो आपको मैंने बताया था कि बेलन जब इस तरीके से होता है तो इस सतह के लंबवत जो है, इस सतह के क्या होता है, इस सतह के लंबवत क्षेत्रफल सदिश होता है। यानी इस पे भी क्षेत्रफल सदिश किधर की तरफ होगा स्टूडेंट्स, तो इधर की तरफ ही होगा, डीए वेक्टर, ठीक है। ठीक इसी तरीके से इधर होगा, जैसे उधर है वैसे ही इधर होगा। तो इधर की तरफ वैद्युत क्षेत्र मतलब वैद्युत क्षेत्र इधर की तरफ होगा, प्लस क्यू आवेश के कारण बाहर की तरफ होता है, और क्षेत्रफल सदिश भी इधर की तरफ होगा। लेकिन जब हम बात करेंगे इस बेलनाकार सतह के वक्रीय भाग की, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक अगर एकांक क्षेत्रफल ले लें तो यहाँ पे वैद्युत बल, वैद्युत क्षेत्र रेखाएं इधर की तरफ होंगी, यानी वैद्युत क्षेत्र की दिशा यहाँ पे इधर की तरफ होगी क्योंकि प्लस क्यू आवेश है तो बाहर की ओर होगी। लेकिन क्षेत्रफल सदिश क्या होगा, आप इस बॉटल से देखिए, अगर ये एक बेलन हम मान लेते हैं तो इस पर इस बेलनाकार सतह के वक्रीय सतह के लंबवत होता है क्षेत्रफल सदिश। तो क्षेत्रफल सदिश किधर की तरफ होगा, ऊपर की तरफ होगा, यानी डीए वेक्टर ऊपर की तरफ होगा। तो फिर यहाँ पे क्या बन गया, 90 डिग्री का कोण बन गया। तो जितना भी वक्रीय सतह अब मिलेगा आपको तो उससे वैद्युत बल, जो वैद्युत फ्लक्स जो गुजरेगा वो शून्य होगा, ठीक है, उधर भी शून्य होगा और नीचे भी शून्य होगा, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में पूरा अगर आप फाई निकालेंगे, फाई निकालेंगे टोटल आप वैद्युत फ्लक्स निकालेंगे स्टूडेंट्स, अगर आप फाई, तो फाई निकालेंगे अगर आप, तो सबको देखिए इंटीग्रेशन समतल के लिए पहले देखते हैं, समतल, समतल वन, समतल वन के लिए देखेंगे तो उधर की तरफ देख लीजिए, E vector dot D A vector plus integration समतल टू, और ये भी हो जाएगा E vector dot D A vector. ये हमने किसके लिए निकाला, इस वाले समतल हिस्से के लिए। भाई दो समतल सतह है ना, एक इधर है एक इधर है, दोनों के लिए निकाल लिया प्लस के साथ। अब हम वक्रीय भाग के लिए निकालेंगे, ठीक है। तो वक्रीय भाग के लिए क्या हो जाएगा, जीरो, जैसा कि मैंने बताया अगर थीटा बराबर नब्बे डिग्री है तो ई ए कॉस थीटा की जगह पे जब नब्बे डिग्री पुट करेंगे तो पूरा वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है। थीटा बराबर नब्बे डिग्री जैसे ही आप इस फॉर्मूले में प्रयोग करेंगे तो पूरा वैल्यू जीरो आ जाएगा, तो जीरो और प्लस नीचे वाला भी जीरो, ठीक है। तो लंबवत जहां भी होगा वहां जीरो हो गया, ठीक है, जीरो हो गया। तो हमारे पास बचा कितना, ये सिर्फ ये दो बचा, ठीक है, ये दो बचा। तो फाई बराबर आपका क्या हो जाएगा, ई इंटू डी ए। अच्छा, तो ई एक अचर है तो बाहर निकाल लीजिए, और डी ए, डी ए यानी कि ये छोटा सा क्षेत्रफल आपने लिया है, तो अगर आप इसका समाकलन करेंगे तो ये पूरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमने एक छोटा सा भाग लिया था इस सतह पर, इस सतह पर एक छोटा सा भाग लिया था ओ और ओ डैश, और अब पूरा जो है वो समतल सतह का अगर क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये हो जाएगा ई ए और प्लस ये भी हो जाएगा ई ए। क्लियर है बच्चों, इतना, इतनी बात क्लियर है? तो ये कितना हो गया, two E A, two E A हो गया। इतनी बात समझ आई, टू ई ए हो गया। तो अब आप जानते हैं क्या, कूलाम का नियम फिर प्रयोग करिए, कूलाम, यहां से आप दूसरा स्टेप यूज कर सकते हैं कूलाम के नियम से। आप जानते हैं कि कूलाम के नियम से क्या होता है, फाई बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। समीकरण नंबर एक इसको मान लिए, समीकरण नंबर दो आप इसको मान लिए, दोनों को तुलना कर दीजिए, आंसर निकल के आ जाएगा। तो दोनों को तुलना करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका टू ई ए बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो।
समीकरण नंबर तीन मान लीजिए स्टूडेंट्स, आपको सेम उसी तरीके से करना है, बस आपको थोड़ा बहुत अंतर ध्यान रखना है कि यहाँ पे क्षेत्रफल की बात हो रही है तो इसलिए क्षेत्रीय आवेश घनत्व का प्रयोग करेंगे। वहाँ पे एकांक लंबाई का तार था, अनंत लंबाई का तार था, लेकिन यहाँ पे प्लेट की बात हो रही है तो प्लेट की जब भी बात होगी तो प्लेट में क्षेत्रफल होता है। प्लेट में क्या होता है स्टूडेंट्स, एरिया होता है। प्लेट की लंबाई, चौड़ाई, मोटाई तीनों होती है, तो इसलिए हम क्षेत्रफल की बात करेंगे, ठीक है। तो एरिया की जब भी बात करेंगे, सॉरी मोटाई मैंने कहा, प्लेट जो है वो एक तरीके से लंबा और चौड़ा दोनों होता है, तो इसलिए उसको क्षेत्रफल के बारे में बात करेंगे। तो क्षेत्रफल के बारे में बात करेंगे तो आपको पता है कि हम जानते हैं, यहाँ पे क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, कहाँ गया, पकड़ो इसको, हम जानते हैं, और क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि क्षेत्रीय आवेश घनत्व को आप किस चीज से डिनोट करते हैं स्टूडेंट, सिग्मा से, और सिग्मा बराबर आप जानते हैं Q बटा ए होता है। अब सिग्मा बराबर जब आप Q बटा ए जानते हैं तो Q बराबर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, Q बराबर हो जाएगा आपका सिग्मा इंटू ए। Q बराबर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सिग्मा इंटू ए। अब समीकरण नंबर तीन में, समीकरण नंबर तीन में Q का मान रखने पर, रखने पर रखिए Q का मान समीकरण नंबर तीन में, तो समीकरण नंबर तीन में जैसे ही आप Q का मान रखेंगे तो सिग्मा इंटू ए हो जाएगा। तो यहाँ पे हो गया, हो गया क्या, टू ई इंटू ए बराबर सिग्मा इंटू ए और बटे में एप्सिलॉन जीरो। आप देख सकते हैं ए से ए कट गया, और यहाँ पे अगर आप ई का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा सिग्मा और बटे में टू एप्सिलॉन जीरो, और यही होता है फॉर्मूला। ये टू को इधर भेजेंगे तो सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो होगा, और इसी सूत्र का आपको निगमन करना था। स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था जब अनुप्रयोग में बता रहा था कि आपको जो है वो यहाँ पे यही ज्ञात करना है, अनंत विस्तार के समरूप आवेशित अचालक प्लेट के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता सिग्मा बटे में टू एप्सिलॉन जीरो या सिग्मा बटे में टू एप्सिलॉन नॉट निकालना है, और हमने इसको एक तरीके से यहाँ पे पूरा डिराइव कर दिया। तो मुझे उम्मीद है स्टूडेंट्स कि आपको ये पूरा डेरिवेशन समझ में आया होगा। कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट में बताइए जल्दी से। एक बार फिर से अगर इसको दोहरा दे मैं आपको ताकि आपको समझ आ जाए, तो आप यहाँ पे देखिए एक, एक प्लेट है जिस पर एक समान रूप से आवेश वितरित है, ठीक है, इसको ध्यान से समझिएगा। एक प्लेट है जिस पर एक समान रूप से आवेश वितरित है। अब ये जो आवेश एक समान रूप से वितरित है, इस प्लेट के निकट हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है गॉस थ्योरम का अनुप्रयोग करके। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक बिंदु मान लिया ओ, और इस बिंदु के चारों ओर एक बेलनाकार पृष्ठ की कल्पना कर लिया।
बेलनाकार पृष्ठ की कल्पना इसलिए किया क्योंकि गॉस ने यही कहा था कि जो पृष्ठ होना चाहिए वो बंद पृष्ठ होना चाहिए। तो बेलन क्या है, एक बंद आकृति है, इसलिए हमने एक बेलनाकार पृष्ठ कंसिडर कर लिया और इसी बेलनाकार पृष्ठ में से होकर कितनी वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं उसके उपयोग से हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल सकते हैं। तो जब भी हम एक बेलन की बात करते हैं स्टूडेंट्स, तो उसमें दो चीज़ें होती हैं, एक तो ये वक्रीय सतह और एक ये समतल सतह। समतल सतह दो होती है और वक्रीय सतह पूरा ये पूरा एरिया होता है, ठीक है। तो समतल सतह पर मैंने कहा था कि समतल सतह पर प्लस क्यू आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की दिशा इधर की तरफ होगी और इस समतल सतह पर एक अगर छोटा सा क्षेत्रफल ले लें तो वहाँ पे क्षेत्रफल सदिश इस पूरे समतल सतह के लंबवत होती है। लंबवत होती है, इसका मतलब क्या कि अगर ये समतल सतह है, ये समतल सतह है तो इसका लंबवत क्या होगा, ये समतल सतह इस तरीके से है तो इसके लंबवत ऐसे होगा, ठीक है। तो इधर की तरफ ही क्षेत्रफल सदिश हो गई। तो क्षेत्रफल सदिश और वैद्युत क्षेत्र की दिशा दोनों एक दूसरे के समांतर हो गई, यानी थीटा बराबर जीरो डिग्री, यानी कि जो हमारा फ्लक्स होगा वो सिर्फ समतलीय भाग से मिलेगा, क्योंकि वक्रीय भाग से देखेंगे तो क्षेत्रफल सदिश ऊपर की तरफ है और वैद्युत बल रेखाएं इधर की तरफ जा रही हैं, तो 90 डिग्री, तो वक्रीय सतह से कोई भी वैद्युत फ्लक्स नहीं गुजरेगा, वैद्युत फ्लक्स का मान वक्रीय सतह से जीरो हो जाएगा। इसलिए सिर्फ हम समतल सतह से वैद्युत फ्लक्स की गणना करेंगे और उसके अनुसार हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे फाई बराबर इसको E into D A, D A क्या है, इस समतल सतह पे छोटा सा क्षेत्रफल हमने लिया था, तो अगर इस छोटे से क्षेत्रफल का समाकलन करेंगे तो ये पूरा क्षेत्रफल आ जाएगा। ये पूरा क्षेत्रफल ए है तो हमने ई ए लिख दिया और उधर वाले के लिए भी ई ए लिख दिया, तो टू ई ए हो गया। इसको समीकरण नंबर एक मान लिया हमने। कुलाम के नियम से फाई बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो समीकरण नंबर दो मान लिया। ये भी फाई, ये भी फाई, दोनों को तुलना कर देंगे तो टू ई ए बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन जीरो हो गया। अब टू ई ए बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन जीरो हो गया तो इसको समीकरण नंबर तीन हमने मान लिया। अब समीकरण नंबर तीन जैसे ही हमने इसको मान लिया तो हमने क्या किया, हमको पता है कि क्षेत्रीय आवेश घनत्व सिग्मा बराबर क्यू बटा ए होता है। क्षेत्रीय आवेश घनत्व की बात कैसे आई भाई, एक प्लेट है स्टूडेंट्स और प्लेट में लंबाई चौड़ाई दोनों होती है, तो इसलिए क्षेत्रफल की बात हम करेंगे। यहाँ पे रेखीय आवेश घनत्व नहीं लगेगा, ठीक है, यहाँ पे आयतन आवेश घनत्व नहीं लगेगा। ये कोई जो है वो घन नहीं है या घनाभ नहीं है कि उसमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों हो, ये एक प्लेट है जिसमें लंबाई चौड़ाई होती है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे क्षेत्रीय आवेश घनत्व की बात हो रही है। तो क्षेत्रीय आवेश घनत्व यहाँ पे हम निकालेंगे तो यहाँ पे Q बराबर सिग्मा इंटू ए हो जाएगा और Q का मान हमने इसमें रख देना है। हम इसी फॉर्मूला का उपयोग क्यों नहीं किए, क्योंकि यहाँ पे सिग्मा के रूप में कोई वैल्यू नहीं है, यहाँ पे क्यू के रूप में वैल्यू है, इसलिए क्यू के रूप में इसको कन्वर्ट करके क्यू के वैल्यू को उठा के यहाँ पर रख देंगे। जैसे ही रखेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा, ये आ जाएगा तो ए और ए कट गया, तो ई बराबर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ही तो निकालनी थी। देखिए जरा हेडिंग, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी थी, यानी ई का मान निकालना है, तो ई बराबर क्या करेंगे, इस टू को इधर भेज देंगे तो सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो हो जाएगा। तो ये आपका जो है वो आसानी से अनंत विस्तार की समतल आवेशित प्लेट के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकल के आ चुकी है स्टूडेंट्स। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है जिनको आप अच्छे तरीके से ध्यान रखेंगे। ठीक है बच्चों, कुछ क्वेश्चंस करा दूं क्या? ठीक है, कुछ क्वेश्चंस करा दूं क्या? देखते हैं कुछ क्वेश्चंस अगर मिल जाते हैं बहुत अच्छे तरीके से तो क्वेश्चंस भी हो जाएंगे, अगर नहीं मिलते हैं तो कोई बात नहीं है। ठीक है, वैसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसको अगर आपने तैयार कर लिया तो बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अब क्वेश्चंस जो है वो हम लोग लाइव क्लास में करेंगे क्योंकि रिकॉर्डेड में आपका जो है वो आंसर आएगा नहीं, तो इसलिए बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग लाइव में क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। जितना वन शॉट में मैंने पढ़ाया, जितना डेरिवेशन कराया, जितना हमने फॉर्मूला बताया, जितना हमने परिभाषा बताया, उन सभी की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी, सो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, एक चीज़ और याद रखिएगा कि ये जो गौस का प्रमेय है, गॉस थ्योरम है ना, ये गौस का प्रमेय जो होता है वो उससे रिलेटेड जो फ्लक्स का मान होता है वो कई चीज़ों पर निर्भर करता है और कई चीज़ों पर निर्भर नहीं करता है। तो क्वेश्चन पूछेगा आपके एग्जाम में कि किन चीज़ों पर निर्भर नहीं करता है, तो जो वैद्युत फ्लक्स है, जो काल्पनिक पृष्ठ से बल रेखाएं गुजर रही हैं, उसका पूरा जो मान है वैद्युत फ्लक्स का मान, वो आवेश कहाँ पे स्थित है उस पर निर्भर नहीं करता है। जैसे जैसे अगर मान लीजिए कि एक ऐसा जो है वो पृष्ठ है, एक ऐसा पृष्ठ है, तो आवेश मान लीजिए यहाँ पे है तो भी वैद्युत बल वैद्युत बल रेखाएं ऐसे गुजरेंगी, इतना ही गुजरेंगी, वैद्युत फ्लक्स का मान उतना ही होगा। अगर आवेश यहाँ रहेगा तो भी वैद्युत फ्लक्स का मान वही रहेगा। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे कि आवेश की स्थिति पर निर्भर नहीं करता है वैद्युत फ्लक्स का मान। ठीक है, और काल्पनिक पृष्ठ के आकार पर निर्भर नहीं करता है वैद्युत फ्लक्स का मान, चाहे वो आकार इस तरीके से हो, आकार इस तरीके से हो तो भी इस आवेश के कारण वैद्युत फ्लक्स का मान वही आएगा, आकार ऐसे भी हो तो वैद्युत फ्लक्स का मान वही आएगा। ठीक है, ये पॉइंट आप याद रखेंगे। तो चलिए, मुझे उम्मीद है स्टूडेंट्स कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और नेक्स्ट चैप्टर के लिए तैयार रहिए क्योंकि बहुत ज़ोरदार क्लास अगली होने वाली है। सो आप इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, जय हिंद, टेक केयर बच्चों।